Welcome to our YouTube channel Nisha Education. आज के इस video में हम class 9th का Chapter 6 रेखाएं व कोण की exercise 6.2 ke question number 3 और question number 4 सॉल्व करेंगे। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3 क्या है। क्वेश्चन है कि आकृति में यदि ए बी रेखा सी डी के समांतर है, ठीक है, हमें यहाँ पर आकृति दी हुई है और आकृति में बोला गया कि ये ए बी जो रेखा है ये सी डी के क्या है, समांतर है, ठीक, और ई एफ लंब है सी डी पर, ठीक है। ये जो आपको ई एफ लाइन दिख रही होगी ये सी डी लाइन पर क्या है, लंब है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लंब का मतलब बता देती हूँ। लंब है इसका मतलब ये हुआ कि इस लाइन के इस तरफ यहाँ पर 90 अंश का कोण बनेगा और इस तरफ भी 90 अंश का कोण बनेगा, मतलब इस लाइन के दोनों ओर 90 90 अंश के कोण बनेंगे। लंब का मतलब ही होता है 90 अंश, ठीक। और कोण जी ई डी की माप हमें दी हुई है 126 अंश। तो हम चित्र में देख लेते हैं कि कोण जी ई डी कौन सा है, ठीक है। तो कोण जी ई डी मतलब इस पूरे कोण की बात हो रही है, इसकी माप हमें दे रखी है 126 अंश। तो हमें कोण ए जी ई, ए जी ई मतलब ये वाला कोण ज्ञात करना है, ठीक। और कोण जी ई एफ, ठीक है, जी ई एफ मतलब ये वाला कोण ज्ञात करना है, ठीक है, सिर्फ इतना। और कोण एफ जी ई, ठीक है, कोण एफ जी ई मतलब ये वाला कोण भी हमें ज्ञात करना है, ठीक। तो हम सबसे पहले क्वेश्चन को एक और बार समझ लेते हैं कि हमें दिया क्या हुआ है, ठीक है। हमें क्वेश्चन में एक आकृति दी हुई है और इस आकृति में ये जो ए बी रेखा है ये सी डी के समांतर है, ठीक है, और ये ई एफ जो है लंब है इस सी डी रेखा पर, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर भी 90 अंश का कोण बनेगा और इस तरफ भी 90 अंश का कोण बनेगा, ठीक। और हमें कोण जी ई डी मतलब इस पूरे कोण की माप दी हुई है कितनी, 126 अंश। तो हमें तीन कोण ज्ञात करने हैं, कौन कौन से, कोण ए जी ई मैंने क्वेश्चन मार्क लगाया हुआ है, ठीक है, और कोण जी ई एफ ये वाला कोण, ठीक है, और तीसरा कोण है कोण एफ जी ई मतलब ये वाला कोण, ठीक है। तो तीन कोण हमें ज्ञात करना है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, चलिए सॉल्व करते हैं। तो हमें सबसे पहले जो जो दिया हुआ है ना उसको हम लिख लेंगे, ठीक है। दिया है क्या क्या दिया है भाई? ए बी समांतर सी डी और ई एफ लंब है सी डी रेखा पर और एक कोण की माप हमें दी हुई है जी ई डी बराबर कितना? 126 अंश, ठीक है। और हमें जो ज्ञात करना है उसको भी लिख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ मैं लिख देती हूँ ज्ञात करना है। ये लिखने से होता यह है कि देखने में भी अच्छा लगता है, एक सिस्टमेटिक वे में हम इसको सॉल्व करते हैं और ये रहता है कि हमें जो सॉल्व करना रहता है वो भी हमें पता होता है पूरे क्वेश्चन के दौरान कि भाई हमें ये चीज़ ज्ञात करनी है, ठीक है। अब देखिए क्या क्या हमें ज्ञात करना है, तीन कोण ज्ञात करने हैं, तो कोण ए जी ई हमें ज्ञात करना है, ठीक है। दूसरा कोण है कोण जी ई एफ हमें ज्ञात करना है, ठीक है। और तीसरा कोण है कोण एफ जी ई हमें ज्ञात करना है, ठीक। तो देखिए सबसे पहला कोण हम ज्ञात कर लेते हैं जो कि है ये वाला, ठीक है। तो जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर ए बी और सी डी दो समांतर रेखाएं हैं और मैंने अभी 6.2 स्टार्ट करने के पहले एक 6.2 की बेसिक वाली video बनाई है, उसमें मैंने आप लोगों को बताया है कि जब दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है तो वहाँ पर बनने वाले जो एकांतर अंतःकोण हैं वो आपस में क्या होते हैं, बराबर, ठीक है। जैसे मान के चलो ये दो रेखाएं हैं और इसको एक तिर्यक रेखा इस तरीके से क्या कर रही है, दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करी, तो यहाँ पर ये जो एकांतर अंतःकोण है वो आपस में बराबर होते हैं, ठीक है। तो चित्र में आप लोग देख पा रहे हो ये कोण मतलब कोण ए जी ई और ये पूरा कोण क्या है भाई, एकांतर अंतःकोण है, क्योंकि यहाँ पर ये दो लाइन समांतर है और इसको एक तिर्यक रेखा दो बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही है, तो यहाँ पर जो एकांतर अंतःकोण है वो आपस में क्या होंगे, बराबर। क्योंकि हमें यहाँ क्वेश्चन में पहले ही दिया हुआ है ना कि ए बी समांतर सी डी, इसीलिए हम एकांतर अंतःकोणों को बराबर कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए कोण ए जी ई कितनी आसानी से निकल पाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ कोण ए जी ई बराबर क्या हो जाएगा भाई, इस कोण का नाम दे देते हैं हम जी ई डी, जो कि हमें दिया हुआ है, ठीक है। कोण जी ई डी, ये दोनों कोण आपस में क्या होंगे, बराबर। हम यहाँ पर कारण भी दे देते हैं, एकांतर अंतः कोण, ठीक है। अब जी डी की माप हमें पता है, तो यहाँ से कोण ए जी ई बराबर क्या हो जाएगा, 126 अंश, ठीक है। अब देखिए ये कोण और ये कोण दोनों आपस में बराबर है। हमें यहाँ से जी डी की माप पता है 126 अंश, तो ए जी ई की माप भी कितनी होगी, 126 अंश। तो ये हमने पहला कोण कितनी आसानी से निकाल लिया। अब चलिए दूसरा कोण हम निकाल लेते हैं, ठीक है। दूसरा कोण है हमारा कोण जी ई एफ, ठीक है। कोण जी ई एफ मतलब ये वाला कोण, ये कोण भी हम बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। देखिए कैसे, चित्र के माध्यम से मैं बताती हूँ, ठीक है। अब देखिए इतना कोण, ठीक है, इतना कोण और ये पूरा कोण दोनों मिलाकर कितने हैं, 126 अंश, और हमें इतने कोण की माप दी हुई है, ठीक है। इसका मतलब होता है 90 अंश, ठीक है। इतना कोण कितना है, 90 अंश, और इन दोनों का भी योग पता है, तो हम ये वाला कोण बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि कोण जी ई एफ धन मतलब कोण जी ई एफ इतना धन कोण एफ ई डी, ठीक है, कोण एफ ई डी बराबर कितना है भाई, 126 अंश। तो यहाँ से हम देखिए कितनी आसानी से कोण जी ई एफ की माप निकाल लेंगे, ठीक। तो हमें कोण जी ई एफ नहीं पता है, धन कोण एफ ई डी हमें पता है, इसकी माप कितनी भाई, 90 अंश, क्योंकि बोला गया है ना ई एफ सी डी पर लंब है, तो यहाँ पर कितने अंश का कोण बनेगा, 90 अंश का, ठीक। और यहाँ से हो जाएगा 126 अंश। तो हम बहुत आसानी से यहाँ से क्या करेंगे, पक्षांतर करके कोण जी ई एफ का मान निकाल लेंगे। तो यहाँ से हो जाएगा ये 126 अंश ऋण कितना, 90 अंश। तो यहाँ से कोण जी ई एफ का मान हो जाएगा कितना भाई, 36 अंश। तो देखिए इस प्रकार से हमारे पास ये दोनों कोण निकल कर आ गए। चलिए मैं तीसरा कोण निकाल देती हूँ, शायद यहाँ इसके आगे ना दिखे तो मैं इधर सॉल्व कर देती हूँ, ठीक है। अब हमें कोण एफ जी ई, ठीक है, एफ जी ई मतलब इस कोण की माप निकालनी है, ठीक है ना। तो जैसा कि हमें पता है, यहाँ पर मैं क्वेश्चन मार्क हटा देती हूँ, इसकी माप कितनी आई भाई, 126 अंश, ठीक है। तो दिमाग लगाइए कि यहाँ पर हम इस कोण को कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। देखिए बहुत ही आसान है, ये एक सीधी लाइन है और इस पर एक किरण खड़ी है, ठीक है। और यहाँ पर क्या बन रहे हैं, दो आसन्न कोण, और इन दोनों आसन्न कोणों का योग कितना होगा भाई, 180 अंश। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या बन रहा है, रैखिक युग्म, ठीक है। और हमें पता है जहाँ कहीं भी रैखिक युग्म बनता है तो वहाँ पर दोनों कोणों का जो योग होता है वो 180 अंश का होता है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि कोण ए जी ई धन कोण जो हमें ज्ञात करना है, ठीक है, एफ जी ई बराबर कितना होगा, 180 अंश, ठीक है। हम यहाँ पर रीजन भी दे देंगे साइड में, कहाँ से आया भाई ये, रैखिक युग्म अभिग्रहित से, तो हम यहाँ पर रैखिक युग्म से लिख देते हैं, ठीक है। अब देखिए ए जी ई की हमें माप पता है कितनी है, 126 अंश, धन एफ जी ई हमें ज्ञात करना है, तो हम इसको सेम टू सेम लिख देंगे, एफ जी ई बराबर कितना हो जाएगा, 180 अंश। अब हम क्या करेंगे, पक्षांतर, तो यहाँ से हो जाएगा एफ जी ई बराबर कितना, 180 अंश ऋण 126 अंश, तो यहाँ से हो जाएगा कोण एफ जी ई बराबर यहाँ से हो जाएगा 54 अंश या चौवन अंश, ठीक है। तो इस प्रकार हमने कोण ए जी ई की माप निकाली, कोण जी ई एफ की माप निकाली और कोण एफ जी ई की माप निकाली, है ना। तो इस प्रकार हमने तीनों कोणों को ज्ञात कर लिया और यही इसका सोल्यूशन है। आई होप ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर फोर में हमें क्या पूछा गया है, ठीक है। आकृति में यदि PQ समांतर है ST के, ठीक है, हमें यहाँ पर एक आकृति दी हुई है और बोला गया है कि ये जो PQ लाइन हमें दिख रही है वो ST के क्या है, समांतर, ठीक है। भले ही आप लोगों को यहाँ पर ये थोड़ा चित्र अलग सा लग रहा होगा कि ये अलग से एक रेखा है, ये अलग से एक रेखा है, ठीक है। तो हमने अभी तक जो समांतर रेखाएं देखी वो कुछ इस प्रकार से देखी है, ठीक है। यदि मैं इतने भाग को यहाँ से मिटा दूं और यहाँ से इतने भाग को मिटा दूं तब भी तो ये क्या होंगी, समांतर। तो कुछ इसी प्रकार की सिचुएशन इस क्वेश्चन में है, ठीक है। तो PQ समांतर ST हमें दिया हुआ है, ये जो PQ है ये समांतर है ST रेखा के, ठीक है। और कोण हमें PQR का जो मान दिया हुआ है वो 110 अंश दिया हुआ है, ठीक है। मतलब इस कोण की माप हमें 110 अंश दी हुई है। और कोण आर एस टी, ठीक है, कोण आर एस टी की माप हमें दी हुई है कितनी, 130 अंश, मतलब इस कोण की माप, ठीक। तो हमें कोण क्यू आर एस ज्ञात करना है, ठीक है। तो हमें कोण क्यू आर एस ज्ञात करना है, है ना। इस कोण की माप हमें ज्ञात करना है। और आप लोग ये याद रखें कि जिस भी कोण की हमें माप ज्ञात करनी होती तो वो बीच में लिखा जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर कोण क्यू आर एस लिखा है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पर आर जो है बीच में जो भी लेटर है उस कोण का मान हमें ज्ञात करना है। तो क्यू आर एस में इस कोण का मान हमें ज्ञात करना है। तो चलिए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
एक और चीज़, हमें चित्र सिर्फ यहाँ से यहाँ तक दिया है, लेकिन हमें इस क्वेश्चन में एक संकेत दिया हुआ है, आर से जाती हुई एक समांतर रेखा खींचे पी क्यू के, तो हमने यहाँ पर खींच दिया है, ठीक है, पी क्यू समांतर एम एन रेखा। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हमें जो जो दिया है वो वो लिख लेते हैं, फिर जो ज्ञात करना उसे लिख लेते हैं, फिर आगे हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक, तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ दिया है। ठीक है, क्या दिया है, पी क्यू समांतर है एस टी रेखा के। ठीक है, तो हम इसको दे देते हैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट, क्योंकि इसकी हमें आगे ज़रूरत पड़ने वाली है। ठीक है, फिर हमें जो कोण की माप दी हुई है उसे हम लिख देते हैं, तो मैं यहाँ, चलिए यहाँ पर लिख देते हैं, कोण पी क्यू आर बराबर दे रखा है 110 अंश और कोण आर एस टी का मान हमें दिया हुआ है 130 अंश। ठीक है, और हमें जो ज्ञात करना है मैं उसे लिख देती हूँ। क्या ज्ञात करना है हमें, कोण क्यू आर एस का मान ज्ञात करना है। ठीक है, अब देखिए हमने यहाँ पर एक रचना भी की हुई है, तो उस रचना को भी हम लिख देंगे। ठीक है, तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ रचना। ठीक, रचना हमने क्या किया है भाई, पी क्यू के समांतर एम एन लाइन खींचा है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ खींचा, और इसको हम दे देते हैं समीकरण नंबर दो। ठीक है, आपकी नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी मैथ्स की बुक में प्रमेय क्रमांक 6.6 है इस चैप्टर में, जिसमें बोला गया है वे रेखाएं जो एक ही रेखा के समांतर हो वे परस्पर भी क्या होती हैं, समांतर होती हैं। इसका मतलब ये हुआ है, ठीक है, कि जैसे पी क्यू जो रेखा है ये एस टी के समांतर है, ठीक है, और हमने पी क्यू के ही समांतर एम एन रेखा खींचा है कंस्ट्रक्शन में या रचना में। ठीक है, तो ये रेखा इसके समांतर है, यही रेखा इसके भी समांतर है, तो ये दोनों रेखाएं भी आपस में क्या होंगी, समांतर होंगी। ठीक है, इस प्रमेय का मतलब यही है। ठीक है, तो हम यहाँ लिख देते हैं समीकरण एक व दो से क्या हो जाएगा कि एस टी समांतर हो जाएगा एम एन के। ठीक है, अब देखिए एस टी जो रेखा है ये एम एन इस पूरी रेखा के क्या हो गई भाई, समांतर, और हमने 6.2 का जो बेसिक वाला video है, मैंने उसमें आप लोगों को बताया था कि दो समांतर रेखाओं को जब एक तिर्यक रेखा दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है तो वहाँ पर तिर्यक रेखा के एक ही और बनने वाले कोणों का जो योग होता है वो 180 अंश होता है, ठीक है। तो यहाँ पर एस टी और एम एन क्या है, समांतर रेखाएं, ठीक है। और इस समांतर रेखा को ये आपको एस आर एक तिर्यक रेखा दिख रही होगी, ये दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद कर रही है, ठीक है। तो इसके एक ही और यहाँ पर ये जो दो कोण दिख रहे हैं ना, इन दोनों कोणों का योग कितना होगा, 180 अंश, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ से निकाल लेते हैं, ठीक है। एस टी समांतर है एम एन के, तो यहाँ से अतः ठीक कोण आर एस टी धन कोण एन आर एस बराबर कितना होगा भाई, 180 अंश। ये क्या है, तिर्यक रेखा के एक ही और बने कोण है, ठीक है। इन दोनों का योग कितना होता है, 180 अंश। अब हम यहाँ पर रीजन भी लिख देते हैं कि तिर्यक रेखा के एक ही और बने कोण, ठीक है ना। अब देखिए आर एस टी का मान हमें दिया हुआ है, कितना है भाई, 130 अंश। धन यहाँ से हो जाएगा कोण एन आर एस बराबर 180 अंश, ठीक है। तो हम पक्षांतर कर देंगे यहाँ से कि कोण एन आर एस बराबर 180 अंश माइनस 130 अंश, तो यहाँ से आ गया कोण एन आर एस का मान कितना, 50 अंश, ठीक है। तो इस कोण का मान कितना आया भाई, 50 अंश, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर भी सेम सिचुएशन है कि ये पी क्यू समांतर है एम एन के, ठीक है, पी क्यू समांतर है एम एन के, तो यहाँ पर भी एक तिर्यक रेखा में दिखाई दे रही है क्यू आर, ठीक है, जो कि इन दोनों रेखाओं को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद कर रही है क्यू और आर पर, ठीक है। तो यहाँ पर तिर्यक रेखा के एक ही और बनने वाले जो अंतः कोणों का योग होगा वो कितना होगा, 180 अंश होगा। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं कि पी क्यू समांतर है एम एन के, ठीक है। तो यहाँ पर भी जो तिर्यक रेखा के एक ही और जो कोण बनेंगे उनका योग 180 अंश होगा। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कोण पी क्यू आर धन, आई होप आपको ये दिख रहा हो, ठीक है। और ये हो गया पी क्यू आर और एम आर क्यू, कोण एम आर क्यू का जो मान होगा वो कितना होगा, 180 अंश। रीजन हम यही दे देंगे कि तिर्यक रेखा के एक ही और बने अंतः कोण। ठीक है, चलिए अब मैं इसे आगे इधर सॉल्व कर देती हूँ, शायद यहाँ से आगे ना दिख पाए। तो देखिए यहाँ पर पी क्यू आर का मान हमें पता है कितना है भाई, 110 अंश। ठीक है, ये आगे का है तो यहाँ से हो जाएगा ये 110 अंश धन, यहाँ से हो जाएगा ये कोण एम आर क्यू बराबर कितना, 180 अंश। अब हम यहाँ से कोण एम आर क्यू का मान निकाल लेंगे तो ये हो जाएगा 180 अंश ऋण 110 अंश। तो मैं यहाँ आगे ही लिख देती हूँ, कोण एम आर क्यू बराबर कितना हो जाएगा, 70 अंश। ठीक है, मतलब एम आर क्यू का जो मान आया है वो कितना आया है, 70 अंश। अब आप देखिए, ठीक है, ये हमने क्यों निकाला भाई, क्योंकि हमें इस कोण की माप निकालनी थी ना। तो हम क्या करेंगे कि हमें पता है कि एक ही लाइन पर, मतलब इस एक ही लाइन पर कितने ही कोण बने, ठीक है, इन सब का जो योग होता है ना वो कितना होता है, 180 अंश। ठीक है, तो यहाँ पर ये एम एन जो रेखा है इस पर टोटल तीन कोण बन रहे हैं और तीन कोणों में से यदि हमको दो कोण की माप पता हो गई, ठीक है, तो हम तीसरा कोण निकाल सकते हैं। तो इसीलिए हमने यहाँ पर इन दोनों कोणों का मान निकाल लिया। अब हम बहुत आसानी से 180 अंश, ठीक है, एक ही रेखा पर बने कोणों का योग 180 अंश होता है, इससे हम यहाँ पर बहुत आसानी से जो हमें ज्ञात करना है, ठीक है, क्या ज्ञात करना है, कोण क्यू आर एस का मान, वो हम बहुत आसानी से निकाल लेंगे। तो चलिए आगे सॉल्व करते हैं कि कोण यहाँ पर देखिए एम आर क्यू धन कोण जो हमें ज्ञात करना है, ठीक है, क्यू आर एस, ठीक है, क्यू आर एस धन एन आर एस बराबर कितना हो जाएगा, 180 अंश। हम यहाँ पर रीज़न दे देंगे कि एक ही रेखा पर बने कोण, कोण आगे भी आप लिख सकते हैं कि एक ही रेखा पर बने कोणों का जो योग होता है वो 180 अंश होता है। ठीक है, अब एम आर क्यू का मान हमें पता है कितना है भाई, 70 अंश। धन हमें क्यू आर एस ज्ञात करना है, धन एन आर एस हमने निकाला हुआ है 50 अंश बराबर कितना हो जाएगा, 180। मैं यहाँ पर छोटा छोटा करके लिख रही हूँ, आई होप आपको सब कुछ दिख रहा हो, ठीक है, क्योंकि नीचे की तरफ आपको दिखेगा नहीं। ठीक है, अब हम पक्षांतर कर देंगे तो यहाँ से हो जाएगा कोण क्यू आर एस बराबर 180 अंश माइनस, अब देखिए 70 और 50 अंश को हम जोड़ देंगे तो 120 अंश होगा, ठीक है, तो ये माइनस हो जाएगा, कुछ नहीं किया हमने, पक्षांतर किया है। ठीक है, और कोण क्यू आर एस का मान यहाँ से कितना आ गया, 60 अंश।
ठीक है, यही हमें क्या करना था, ज्ञात करना था और यही क्या होगा, आंसर होगा। तो आई होप ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए मैं फिर से बता देती हूँ। ठीक है, हमें यहाँ पर पी क्यू समांतर एस टी रेखा दी हुई थी, हमने अपनी तरफ से यहाँ पर संकेत भी दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो एम एन यहाँ पर पी क्यू के समांतर एक रेखा खींच ली। ठीक है, तो इन क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका ये होता है कि आपको जो दिया है वो आप लिख दें, जो ज्ञात करना है उसको भी लिख दें, यदि आपने रचना की है तो उसको भी लिख दें, देन फिर आप क्वेश्चन को सॉल्व करें। ठीक है, तो यहाँ से ये जो इक्वेशन फर्स्ट है और इक्वेशन सेकंड है उससे हमने क्या किया कि पी क्यू समांतर थी एस टी के, ठीक है, और पी क्यू के ही समांतर हमने एम एन खींचा और हमने यहाँ पर प्रमेय 6.6 से क्या किया है ना, प्रमेय क्रमांक 6.6 ये कहती है कि वे रेखाएं जो एक ही रेखा के समांतर होती हैं आपस में भी क्या होती है, समांतर। तो इससे हुआ ये कि एम एन के समांतर क्या हो गई, एस टी। और हमने एक चीज़ पढ़ी हुई है कि दो समांतर रेखाओं को यदि एक तिर्यक रेखा दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करे तो वहाँ पर जो तिर्यक रेखा के एक ही और अंतःकोण बनते हैं उनका योग 180 अंश होता है। इसकी हेल्प से हमने यहाँ पर इस कोण की माप निकाली, सेम इस तरफ भी इस कोण की माप निकाल ली। ठीक है, तो ये 50 अंश आया और ये 70 अंश। फिर हमें पता है कि एक ही लाइन पर दो कोण बना लो, तीन कोण बना लो या चार कोण बना लो, सबका योग जो होता है वो 180 डिग्री होता है। तो उससे हमने क्या किया, बहुत ही आसानी से कोण क्यू आर एस का मान ज्ञात कर लिया। ठीक है, आई होप अब ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आपको एक बार में समझ में नहीं आता है तो आप video को फिर से रिपीट करके देख सकते हैं। ठीक है, यदि video पसंद आई हो तो video को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल पर यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.